Hello everyone, welcome to Ekki's Kitchen. आज मैं बनाने जा रही हूँ बेसन की सब्जी। इसे गट्टे की सब्जी के नाम से भी बुलाया जाता है। ये खाने में काफ़ी स्वादिष्ट और मज़ेदार होते हैं। तो आइए अब हम इसे बनाने की प्रोसेस देखते हैं। बेसन की सब्जी बनाने के लिए सबसे पहले हम एक कप बेसन लेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे मसाले। इसमें हम ऐड करेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच नमक, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधा चम्मच सब्जी मसाला। आप इसके जगह जीरा और धनिया का पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। सबसे लास्ट में हम लेंगे एक चौथाई चम्मच अजवाइन और इसे इस तरह से हाथों से मसलकर हम बेसन में डालेंगे। यहाँ पे हम बिल्कुल थोड़ा सा हींग ऐड करेंगे। यहाँ पे हम इसमें ऐड करेंगे दो टेबलस्पून देसी घी। आप इसके जगह कोई भी अनफ्लेवर्ड ऑयल यूज़ कर सकते हैं। सारे इंग्रेडिएंट्स को अब हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसे हाथों से अच्छे से मिक्स करेंगे। घी की क्वांटिटी इतनी होनी चाहिए कि बेसन को हाथों पे लेने पे इसका शेप बन जाए। यहाँ पे मैंने लिया है आधा कप पानी। इसे हम थोड़ा-थोड़ा करके बेसन में डालेंगे और इसका बिल्कुल सॉफ्ट डो बनाकर तैयार करेंगे। हमें बिल्कुल हल्के हाथों से ही इसका डो बनाना है, इसमें ज़्यादा प्रेशर लगाने की ज़रूरत नहीं है। आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा बेसन का डो बनकर तैयार हो चुका है और ये बिल्कुल सॉफ्ट है। इस डो को हम दो पार्ट्स में डिवाइड करेंगे और इसे इस तरह से हाथों से ही सिलेंड्रिकल शेप देंगे। और इस तरह से मैंने दोनों ही डो को सिलेंड्रिकल शेप दिया है। इसे अब हम पानी में बॉईल करेंगे। यहाँ पे मैंने एक बर्तन में पानी लिया है। पानी को हम अच्छे से बॉईल होने देंगे। जब पानी इस तरह से बिल्कुल अच्छे से बॉईल होने लगे तो हम इसमें बेसन डालेंगे। अब हमें बेसन को इसी तरह से पानी में 10 से 15 मिनट तक बॉईल होने देना है। 10 से 15 मिनट बाद जब बेसन अच्छे से कुक हो जाएंगे तो ये खुद ही पानी के ऊपर आ जाएंगे। 15 मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं कि बेसन पानी के ऊपर आ गया है। जब बेसन पानी के ऊपर फ्लोट करने लगे तो इसका मतलब है कि ये कम्प्लीटली कुक हो चुका है। अब हम इसे बाहर निकाल लेंगे। बेसन को पानी से बाहर निकालने के बाद हम इसे ठंडा होने देंगे। बेसन नॉर्मल टेम्परेचर पे आ चुका है। अब हम इसे कट करेंगे। इसे हम इस तरह से स्लाइसेस में कट करेंगे। यहाँ पे मैंने इसे कट करके तैयार कर लिया है। आप देख सकते हैं ये कितना अच्छा स्लाइस बना है। अब हम सारे बेसन के स्लाइस को शैलो फ्राई करेंगे। आप चाहें तो इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं। यहाँ पे हम एक पैन में थोड़ा सा तेल लेंगे और इसमें सारे बेसन के स्लाइसेस ऐड करेंगे। इन्हें हमें पलटकर दोनों साइड से लाइट ब्राउन होने तक फ्राई करना है। ये दोनों साइड से अच्छे से ब्राउन हो चुके हैं। अब हम इसे तेल से बाहर निकाल लेंगे। अब हम एक कढ़ाई में थोड़ा सा तेल लेंगे और जब ये गर्म हो जाए तो इसमें डालेंगे आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच सरसों और बिल्कुल थोड़ा सा हींग। यहाँ पे हम गैस का फ्लेम लो कर देंगे।
और इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच ग्रेटेड अदरक, दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च और एक चम्मच क्रश्ड लहसुन। इन सबको हम एक से दो मिनट तक फ्राई करेंगे और जब ये अच्छे से फ्राई हो जाए तो हम इसमें ऐड करेंगे प्याज। यहाँ पे मैंने दो बड़े प्याज लिए हैं और इसे स्लाइसेस में कट किए हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच नमक और एक चम्मच हल्दी पाउडर। इसे हम चलाकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे हमें प्याज को अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है। अब हमारा प्याज बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे दो बारीक कटे हुए टमाटर। टमाटर और प्याज को हम अच्छे से चलाकर मिक्स करेंगे और इसे ढककर पाँच मिनट तक कुक होने देंगे। इस टाइम पे हमें गैस का फ्लेम लो रखना है। पाँच मिनट हो चुके हैं। अब हम लीड को हटाकर देखेंगे। आप देख सकते हैं टमाटर अच्छे से कुक हो चुका है। अब हमें टमाटर और प्याज दोनों को हाई फ्लेम में लगभग पाँच मिनट तक फ्राई करना है। अब ये बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। यहाँ पे हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच सब्जी मसाला और एक चम्मच किचन किंग। मसालों को अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक गिलास पानी। आप यहाँ पे वो पानी भी यूज कर सकते हैं जिसमें हमने बेसन उबाले थे। पानी की क्वांटिटी आप ग्रेवी की थिकनेस के अकॉर्डिंग बाद में भी एडजस्ट कर सकते हैं। अब हम इसे अच्छे से चलाकर मिक्स करेंगे और इसमें बॉयल आने देंगे। जब ग्रेवी में एक उबाल आ जाए तो हम इसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच गरम मसाला। इसे हम चलाकर अच्छे से मिक्स करेंगे। ग्रेवी अब पूरी तरह से रेडी हो चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे फ्राइड बेसन। सारे बेसन के स्लाइसेस डालकर हम इसे अच्छे से चलाकर मिक्स करेंगे और इसे ढककर पाँच मिनट तक कुक होने देंगे। पाँच मिनट हो चुके हैं। सब्जी में अच्छे से बॉयल आ चुका है। सबसे लास्ट में हम इसमें ऐड करेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। और ये हमारा बहुत ही डिलीशियस बेसन की सब्ज़ी बनकर तैयार हो चुका है। इसे आप रोटी, चावल या पराठा किसी भी चीज़ के साथ सर्व कर सकते हैं। ये खाने में काफ़ी टेस्टी लगता है। तो आप भी मेरी इस बेसन की सब्ज़ी की रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए और अपने एक्सपीरियंस कमेंट्स के थ्रू हमारे साथ शेयर कीजिए। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।